गुड इवनिंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS लाइब लाइडिंग में और मैं हूँ रमेज सिंग दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको वर्टसेप स्टेटस की तीन सीक्रेट ट्रिक्स के बारे में बताऊंगा जिने mostly वर्टसेप यूजर्स नहीं जानते हैं तो अगर आप भी वर्टसेप पर स्टेटस अपडेट करते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए काफी यूस्फुल हो सकती है और अगर आप भी इन हिड़न ट्रिक्स के बारे में नहीं जानते हैं तो आपको इसका पता चल जायेगा तो चले फ्रेंड्स अब ज़्यादा टाइम वेश्ट न करते वे वीडियो सुरू करते हैं और जानते हैं वर्टसेप स्टेटस की तीन सीक्रेट ट्रिक्स के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर जो फर्स्ट ट्रिक में आपको बताने वाला हूँ वो बेसिकली सिर्फ एक ट्रिक नहीं है बलकि वर्टसेप का एक लेटेस्ट अपडेट है और अभी यह अपडेट सिर्फ बीटा यूजर्स के लिए रोल आउट किया गया है और जल्दी ही यह अप पर क्लिक करके अपनी मुगाल गेली से कोई भी वीडियो सेलेक्ट करना है जैसी आप वीडियो सेलेक्ट करेंगे यहाँ पर आपको न्यू अपडेट देखने को मिल जाएगा टॉप लेफ्ट कॉर्णर में वीडियो लेयर के जस्ट नीचे आप यह स्पीकर का एकन देख स बॉटम राइट कॉर्णर में सेंड बटन पर क्लिक कर देना है जिसके बाद आपके वर्टसेप स्टेटस में एक साइलेंट वीडियो शेयर हो जाएगा तो फ्रेंड्स अगर आप एक बीटा यूजर हैं तो वर्टसेप के इस म्यूट वीडियो फीचर का यूज कर सकते है और जो बीटा वर्जन यूज नहीं करते हैं वो कुछ दिनों तक और वीट कर लीजिए क्योंकि बहुत जल्दी उने भी ये फीचर मिल जाएगा इसके बाद जो नेक्स टिक में आपको बताने वाला हूँ इसके लिए भी आपको माई स्टेटस पर क्लिक करके किसी वीडिय जो सेलेक्ट करने के बाद वीडियो लयर के किसी बीपार्ट से वीडियो की लेंथ कम करनी है कि वीडियो का डूरेशन वाइन शे और शेत सेलेक्श करनी के चाके चाहिए उस तरह से आपके सामने जिफ फाइल क्रिएटकरने का ऑप्संन आपकी status वीडियो का preview GIF format में होने लग जाएगा अब आपको finally bottom right corner में send बटन पर click कर देने जिसके बाद आपके WhatsApp status में zip file share हो जाएगी तो इस तरह से दोस्तों आप अपने WhatsApp status में किसी भी वीडियो को zip file में convert करके लगा सकते हैं अब जो last trick में आपको बताने वालो हूँ इसके थुरू आप अपने WhatsApp status photo या वीडियो में कोई text sticker या फिर emoji को add करके उसका alignment set कर सकते हैं उसको centralized कर सकते हैं इसके लिए यहाँ पर आपको my status पर click करके अपनी कोई video या फिर photo select करनी है select करने के बाद यहाँ से आप filter का use कर सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ अलग-अलग filters मिल जाएंगे जिनें आप अपनी photo पर apply कर सकते हैं इसके साथे उपड़ टेक्स के आइकन पर click करके आप अपनी photo में कोई text add कर सकते हैं और उसे status photo में add कर सकते हैं अब अगर आपको अप से किसी को भी select कर लिजी अब जो भी sticker या फिर emoji आपने select किया है उसे थोड़ी देर तक प्रेस करेंगे तो इस तरह से आप यहाँ पर देख सकते हैं vertical और horizontal दो green lines आपको इस तरह से so होंगी जिसकी help से आप किसी भी sticker या emoji को अपने status photo के बिल्कुल center में set कर सकते हैं तो अगर आप अपने WhatsApp status में कोई ऐसी photo या वीडियो लगाना चाहते हैं जिसके center में आपको कोई object add करना है या कोई text add करना है तो आप इस तरीके से उसे easily align कर सकते हैं तो आज की इस वीडिय लाइक और दोस्तों के साथ शेयर और इसके साथ चैनल पर नहीं है तो हमें subscribe करके bell icon press भी जरूर कर देना तो मिलता हूं दोस्तों आपको next video में तब तक के लिए take care and जै हिन